गुड मॉर्निंग एवरीवन आज की सुबह तीन बज के बारह मिनट पे शुरू हुई, जो कि बड़ा ही कसमकश में थी। एक्चुअली बेटा जो है रात को मेरे पास सो गया, जो मोस्टली अपने दादू के पास सोता था। मैंने भी उसको ज़्यादा मना नहीं किया क्योंकि वो बहुत एम्फेसाइज कर रहा था। होता है ना कभी कभी बच्चों को कि मम्मी के पास ही सोना है। बड़ा मुश्किल से ये आदत छुड़वाई थी, लेकिन कभी कभी चलता है। रात को सोचा था कि सुबह टेबल लैंप लगा के आराम से उसके पास ही पढ़ाई कर लूँगी, क्योंकि मैं सुबह तीन बजे के आसपास उठ गई थी तो मन भी नहीं किया कि उसको अकेला रूम में छोड़ के दूसरे रूम में पढ़ने के लिए जाऊँ। लेकिन फिर मुझे ये याद आया कि मैं तो बिना बोले पढ़ाई कर ही नहीं सकती। मुझे ऊँची आवाज़ में बोल बोल के पढ़ाई करना अच्छा लगता है, क्योंकि कंसंट्रेशन बना रहता है, नहीं तो हम कहीं ना कहीं ख्यालों में खो जाते हैं। इसलिए फिर बस उसको दादू के पास सुला के और फिर थोड़ा सा अपना प्राणायाम योगा करके, पानी गर्म करके, वही रोज़ का रूटीन और फिर अपनी पढ़ाई शुरू कर दी। आज का सबसे पहला स्लॉट शुरू करेंगे न्यूज़पेपर के साथ। आज का न्यूज़पेपर नहीं आया अभी तक, क्योंकि अभी तो सुबह के चार बजे नहीं बजे हैं। एक्चुअली ये कल का न्यूज़पेपर है। मेरा कल का न्यूज़पेपर रह गया था, बिल्कुल रह गया था, क्योंकि मैं वीकली रिकैप के चक्कर में इसको छोड़ ही दिया मैंने इसको, इतना टाइम ही नहीं मिला मेरे को, क्योंकि वीकली रिकैप मैं संडे को करती हूँ, जैसा मैंने बताया था, लेकिन मैं संडे को नहीं कर पाई वीकली रिकैप, तो मैंने वो मंडे को किया, जिसके चक्कर में मेरा मंडे वाला न्यूज़पेपर रह गया, जो कि मैं आज अभी कर रही हूँ। नहीं तो अभी ट्यूसडे वाला न्यूज़पेपर आ जाएगा एट ओ क्लॉक तक, और मैं फिर वो देख के मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि अभी तक मेरा पहले वाला न्यूज़पेपर भी नहीं हुआ और अभी नए वाला भी आ गया। इसलिए सोचा कि सबसे पहले आज टाइम जो है करंट अफेयर न्यूज़पेपर को दिया जाए। पाँच बजकर पाँच मिनट पे लिया मैंने अपना पहला ब्रेक। इस टाइम पे सुस्ती भी थोड़ा सा आने लग गई थी, तो मुझे लगा कि क्यों ना अभी नहा लिया जाए। मुझसे ऐसे पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं होती है कि जब वैसे सुस्ती आई हो और बुकें सिर्फ सामने रखी हों। मैं ऐसा बिल्कुल भी वेस्ट समझती हूँ, टाइम वेस्ट होता है ये। इससे अच्छा है कि आपको या तो थोड़ा माइंड फ्रेश कर लो, थोड़ा सा रेस्ट ले लो, लेकिन मुझे ना रेस्ट लेने का भी मन नहीं था, तो मुझे लगा नहा के फ्रेश हो जाते हैं और फिर दोबारा से अपनी पढ़ाई शुरू कर देंगे। आज गिर रही हूँ, पढ़ रही हूँ, हार रही हूँ, बस एक दिन बहुत तेज़ भागने के लिए। आप लोगों के सवाल मेरे पास आते हैं कि कभी पढ़ाई करने का मन नहीं करता, और मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहती हूँ। देखिए, हम वैसे कुछ भी पढ़ें, नॉवल पढ़ें, लेकिन जब हम एक ऐसे फेज़ में आ जाते हैं ना, जब हमारे ऊपर थोड़ा सा प्रेशर होता है, तो कहीं ना कहीं सुस्ती आना, आलस आना, ये सब चीज़ें ना हर किसी के साथ होती हैं। जो टॉप रैंक वन होता है ना, उसके साथ भी होती हैं। हमें लगता है कि वो तो बहुत ही पढ़ाकू होगा, उसे तो पढ़ाने में बहुत ही मज़े आते होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हर दिन किसी को लगता है कि यार थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन यकीन मानो जब आप इसको इंटरेस्ट के साथ लेते हो ना, जैसे मुझे आज थर्टीएथ डे हो चुका है, लेकिन मुझे एक बार भी नहीं लगा है कि मुश्किल है। हाँ, कभी बहुत सारा टाइम ऐसा आता है कि हम बीमार होते हैं, सिचुएशन ऐसी होती है, हम प्रॉपर जो चाह रहे होते हैं उतना पढ़ाई नहीं कर पाते, लेकिन आप शुरुआत तो करिए। किसी दिन आपको दस मिनट मिलेंगे, किसी दिन आपको बीस मिनट, फिर दो घंटे भी मिलेंगे, किसी दिन आपको आठ घंटे भी मिल जाएंगे। आप निकालने की कोशिश तो करिए। अगर आप कोशिश ही नहीं करेंगे, ये सोचते रहेंगे यार मेरे पास तो इतना टाइम है नहीं, मैं तो नहीं कर सकती। किसी भी लेवल से स्टार्ट करिए, लेकिन एक बार करिए ज़रूर।
मेरे पास ना एक और कमेंट आया हुआ था कि क्या आपके हस्बैंड आपको सपोर्ट करते हैं, आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करती है? जी हाँ, हस्बैंड और फैमिली सपोर्ट करते हैं, लेकिन वो वाली बात ना सिर्फ फिल्मों में अच्छी लगती है कि बाबा मैं तेरी गुड़िया उंगली पकड़ के दहलीज पार करा दे। ये सिर्फ बाबा के लिए, घर वालों के लिए, ससुराल वालों के लिए, हस्बैंड के लिए नहीं है, ये हर किसी के लिए है कि कोई भी उंगली पकड़ के आपको दहलीज पार नहीं करवाता है। इसमें ये सिर्फ ना फिल्मी फिल्मों में अच्छे लगते हैं ये गाने ना, क्योंकि आपके घर वाले भी आपको एक दिन बोलेंगे, दो दिन बोलेंगे कि पढ़ाई कर ले बेटा, पढ़ाई कर ले, वो भी एक दिन सोचेंगे कि यार नहीं पढ़ रहा, छोड़ना, अपनी ज़िंदगी है, जैसे इसको काटनी है काट लेगा। तो सेम ऐसा ही होता है। और जब खुद से मन होना और आपकी मेहनत, आपका आत्मविश्वास, आपका हार्डवर्क देख के फिर घर वाले भी कहीं ना कहीं ये हो जाता है कि यार ये लड़की कितना मेहनत कर रही है, इसको सपोर्ट कर देते हैं। या फिर पहले उन्होंने कभी आपकी मेहनत ऐसा देखी हो कि यार ये ना ये चीज़ कर सकती है, इसमें कैपेबिलिटीज़ हैं, इसको बस थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए। तो सबसे पहल आपको करनी होगी, बाकी कोई दूसरा आपकी उंगली पकड़ के तो आपको दहलीज नहीं पार कराएगा। सात बजकर तीन मिनट पे लिया था मैंने अपना सेकंड ब्रेक, जिसमें मैं थोड़ा सा घर के काम निपटाऊंगी। घर के काम भी ज़रूरी हैं साथ साथ। और आप लोग ना ये माने कि अगर कोई आपकी हेल्प करना चाहे तो प्लीज़ आप उससे उससे हेल्प मांग भी सकते हैं। अगर आप पहल करना चाहते हैं तो हार्डवर्क में अपनी पहल कीजिए और किसी से मदद मांगने में भी अपनी पहल कर दीजिए। ये मत सोचिए कि ये दूसरे वाला आपको बोलेगा कि आप चलो ये काम कर लो, आप पढ़ाई कर लो, हम आपकी मदद कर देते हैं। कई बार आपको मदद मांगनी भी पड़ती है, तो आप मदद मांग भी सकते हैं कि मुझे ये ये करना है और प्लीज़ मुझे इस हेल्प की ज़रूरत है, तो मुझे ये हेल्प आप प्रोवाइड करवा दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा काम निपटा के फिर से अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे। वो कहते हैं ना, हर मुश्किल का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा, लेकिन उस मुश्किल के हल को ढूंढने का प्रयास तो कीजिए। सबसे पहले अपनी मुश्किल फाइंड आउट करिए। मुझे तो क्या होता है ना, मेरी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम होती है, मैं उसको ना पेन पेपर लेके उस पर लिख लेती हूँ। उस प्रॉब्लम पे ज़्यादा देर सोचने के बजाय मैं पहले उसको पेन पेपर में लिख लेती हूँ, फिर मैं उसका सॉल्यूशन सोचती हूँ। प्रॉब्लम एक दो बार सोचिए, उसके बाद उसका सॉल्यूशन ढूंढने में लग जाइए, क्योंकि अकेले प्रॉब्लम सोचने से कुछ नहीं होगा। और सही बताऊँ, पेन और पेपर में बहुत बड़ी ताकत है, कभी ये चीज़ें आजमा के देखिएगा। एक सवाल था कि मैम आपके हस्बैंड क्या करते हैं? मेरे हस्बैंड एक गवर्नमेंट ऑफिसर हैं। और एक और सवाल था कि मैम क्या एक साल में प्रिपरेशन करके क्वालिफाई कर सकते हैं? देखिए, एक किसी ने बहुत बड़ी बात कही थी यूपीएससी के लिए, मैं वही बात दोहराना चाहूँगी कि आप दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट बच्चा ले आइए, उसको सबसे इंटेलिजेंट इंस्टीट्यूट में आप एडमिट एडमिशन करवाइए और सबसे इंटेलिजेंट टीचर से उसको पढ़वाइए, तब भी वो खुद वो बच्चा, वो टीचर या दुनिया का कोई भी पर्सन ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कह सकता कि इसका फर्स्ट अटैम्प्ट में एक साल में, एक साल की प्रिपरेशन से इसका ये यूपीएससी का एग्जाम निकल जाएगा। एक साल में तो क्या कोई ये भी गारंटी नहीं ले सकता उस इंटेलिजेंट बच्चे के लिए भी कि ये छः सात सालों में भी एग्जाम क्लियर कर जाएगा। यूपीएससी इज अनप्रिडिक्टेबल, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता पहले से, हम सिर्फ अपनी मेहनत कर सकते हैं।
जहाँ पे भी हो, जिस एज पे हो, जिस एग्ज़ाम के लिए कैपेबल हो, अभी क्वालिफाई कर सकते हो तो करने की ट्राई करो। पहले ये मत सोचो कि कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, अपना हंड्रेड परसेंट दो, ताकि आगे आने वाले सालों में जब आप उम्र के किसी और पड़ाव पे हो तो आपको उस टाइम पे दुख ना हो कि मैं उस टाइम पे ये ट्राई कर सकता था लेकिन मैंने ये ट्राई नहीं किया। आठ बजे मैंने अपनी सुबह की पढ़ाई से ले लिया है ब्रेक, क्योंकि अभी मुझे अपने बेटे के लिए उसके स्कूल जाने के लिए तैयारियां करनी है, उसका टिफ़िन पैक करना है, उसके लिए ब्रेकफास्ट भी रेडी करना है। लेकिन ये सब काम करते हुए मेरी जो ईयरफोन वाली प्रिपरेशन है, जिसमें मैं अपनी वीडियोस देखती हूँ, जिसके जिसका जिक्र मैं अपने हर वीडियो में करती आई हूँ कि मैं किस तरीके से प्लेलिस्ट बना के रखती हूँ और उनको बाद में देखती हूँ और किस तरीके से देखना चाहिए, मैंने उसका भी जिक्र किया है। तो वो सब मेरा साथ के साथ चलता रहता है। तो जब भी मेरा किचन में कोई काम होता है उस टाइम में मेरी पढ़ाई पूर्ण रूप से नहीं रुकती है। हाँ, जो चीज़ें मुझे याद करनी चाहिए वो मैं नहीं कर पाती हूँ, लेकिन जो चीज़ें मैंने रिवाइज़ कर रखी हैं या फिर कोई ऐसी वीडियोज़ हैं जो मुझे बाद में देखनी है, जो मेरी वॉच लेटर लिस्ट में है, उस प्लेलिस्ट में है, उस प्लेलिस्ट को मैं ऑन करती हूँ, उस प्लेलिस्ट की सारी वीडियो चलती रहती हैं, मेरा काम होता रहता है और वो वीडियो मेरी कंप्लीट हो जाती हैं। इस तरीके से मैं इस टाइम को यूटिलाइज़ करती हूँ। साथ के साथ आज मुझे एक और काम करना है। मैंने आपको जैसे पहले बताया था कि मेरे घर में दिवाली की तरह डेली डीप क्लीनिंग होती है। डीप क्लीनिंग ऐसा नहीं कि पूरे घर की एक साथ ही, घर का एक कोना, कोई भी कोना वो हो सकता है, जैसे किसी दिन वो फ्रिज भी हो सकता है, जैसे आज हम करेंगे फ्रिज की डीप क्लीनिंग। इसमें आंटी ना अकेले खुद कर सकते ना मैं अकेली कर पाती हूँ क्योंकि थक जाते हैं, तो दोनों मिलके ये सब काम करेंगे और मिलके काम किया जाए तो काम जल्दी भी हो जाता है। फाइनली फ्रीज की डीप क्लीनिंग हो चुकी है। अभी मैं आपको बाहर का मौसम दिखाऊंगी कि नाइन थर्टी के राउंड बाहर अभी भी कितना कोहरा है, लग ही नहीं रहा है कि नाइन थर्टी हो चुके हैं। पता नहीं भैया, अब की बार की सर्दी तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। मेरा ब्रेक टाइम मतलब कि फैमिली का स्नैक टाइम, इनमें से मेरे लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही है। जी हाँ, दिन में मुझे भी कभी कभी नींद आती है, मैं आउल की तरह रात को जाग सकती नहीं, दिन में भी नहीं जा सकती, सुबह जल्दी उठ सकती हूँ। तो मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही थी तो मैंने अपने लिए बनाई कॉफ़ी। यहाँ पे लगा लिया अपने लिए सेटअप, सोने के लिए नहीं, पढ़ाई करने के लिए। वैसे यहाँ पे सो भी जाएंगे थोड़ी देर, twenty to twenty five minutes nap, जितना टाइम मिलता है उसमें से ट्वेंटी फाइव मिनट तो मेरे नैप में चले जाते हैं। दिन में मैं नैप लेती हूँ, वन पावर नैप। यहाँ पे चींटियाँ बहुत ज़्यादा थी, उनके लिए मैंने यहाँ पे लक्ष्मण रेखा से खींची है लाइन। एक क्वेश्चन और आया था कि आप कितने आवर्स सोते हो ताकि आपका रूटीन फॉलो कर पाऊँ। तो मैं बताऊं कि मैं ना फाइव आवर्स सोती हूँ। कभी-कभी मेरी तबीयत ठीक नहीं हो जाती तो मैं छः घंटे यानी कि सिक्स आवर्स भी सो जाती हूँ। दिन में मैं एक नैप ज़रूर लेती हूँ, वो मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाती, लेकिन मेरा एक पावर नैप जो कि मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स का होता है, मैक्सिमम वन आवर का होता है, डिपेंड करता है कि मुझे टाइम कितना मिल रहा है। तो एक पावर नैप के साथ मैं टोटल मिलाऊँ तो मेरी सिक्स आवर की नींद होती है रात की और दिन की मिला के। और एक और क्वेश्चन आया था कि आप रात को कितने बजे सोते हो। मैं इसका रिप्लाई पहले भी दे चुकी हूँ कि जब मुझे नींद आती है मैं तब सो जाती हूँ, लेकिन वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि नौ बजे से लेकर और दस बजे के बीच में मैं सो जाऊँ।
आप में से ही किसी ने मुझसे पूछा था कि मैम आप इस क्वेश्चन का आंसर कैसे दोगे, why you want to be a civil servant. तो मैंने इस पर ज़्यादातर सोचा नहीं है, मैं बस इतना ही बोलूँगी कि मुझे ना अपॉर्चुनिटीज़ बस मिल जाएं, कि मैं ना मौका ढूंढती हूँ अपॉर्चुनिटी के लिए और मैं इस काबिल बन पाऊँ कि मैं डिसीजन ले पाऊँ। अभी मैं डिसीजन ले सकती हूँ तो सिर्फ खुद के लिए, अपने बच्चे के लिए, अपनी फैमिली के लिए, लेकिन अगर किसी और वर्क के लिए, सोसाइटी के लिए मुझे डिसीजन लेना हो, अच्छा डिसीजन, पॉजिटिव डिसीजन, तो वो मैं ले पाऊँ, तो उसका एक जरिया सिविल सर्वेंट ही है। तो मैं बस इतना ही बोलना चाहूँगी, मैंने इसके ऊपर कुछ भी ज़्यादा नहीं पढ़ा कहीं से या कुछ, बस जो मन में आया वही बोल दिया। अच्छा, अभी ना मैंने जल्दी से अपनी ना आज की रिवीजन जो है स्टार्ट कर दी है। थोड़ा सा न्यूज़पेपर रहता था पहले, वो करूँगी, फिर मैं रिवीजन करूँगी, क्योंकि अभी कुक का फ़ोन आया था, आज वो छुट्टी पे है क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है, तो खाना भी बनाना है बाद में। लेकिन हमारे घर में ना एक परंपरा अच्छी है कि आज ना मैं चूरमा जैसे बनाएंगे, तो जो चूरमा होता है ना वो ना मैं बनाती हूँ कभी, ना मेरी मदर इन लॉ कभी बनाते हैं, वो या तो फादर इन लॉ बनाते हैं, हस्बैंड होते हैं तो हस्बैंड बनाते हैं। तो आज मैंने डिसाइड किया है कि चूरमा बनाएंगे जो कि फादर इन लॉ बना लेंगे, तो मेरा काम सिर्फ इतना रहेगा कि मैं आटा लगाऊंगी और चपाती बना दूंगी, तो थोड़ा सा काम कम हो जाएगा। तो जितना मेरे पास टाइम है सेवन थर्टी तक मैक्सिमम मैं इतना ही पढ़ूंगी, उसके बाद खाने की तैयारी करूंगी। बेटा दिन में सोता नहीं है ना, तो उसके लिए खाना जल्दी करना होता है, मुझे भी भूख जल्दी लग जाती है। फिर मैं आप लोगों के लिए व्लॉग एडिट करके इसको अपलोड कर दूंगी। थोड़ा बहुत व्लॉग मैं दिन में भी एडिट कर लेती हूँ, इसलिए रात को जल्दी से अपलोड कर देती हूँ जो थोड़ा बहुत बचा होता है, क्योंकि एक साथ सारा मेरे से नहीं हो पाता है। और इतना ही इस व्लॉग में मैं बता पाऊँगी, और कुछ और जानकारी रही होगी तो नेक्स्ट व्लॉग में मैं दूंगी। एक मेरे पास बहुत ही प्यारा कमेंट आया, मैं उसको पढ़ना चाहूँगी कि उन्होंने लिखा है मेरे लिए कि प्लीज़ don't be demotivated. मैं नहीं होती हूँ डिमोटिवेट कभी भी, बस थोड़ा सा ना तबीयत ख़राब थी तो इस वजह से ना ये लग रहा था कि मैं अपना टारगेट पूरा नहीं कर पा रही हूँ, बट कभी कभी लाइफ में ऐसे दिन आते हैं। तो उन्होंने एक बहुत ही प्यारी लाइन लिखी है कि रिमेंबर these lines, लहरों से डर के नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आप हमें इतना मोटिवेट कर रहे हैं तो हमारा भी कुछ फ़र्ज़ है। Thank you, thank you so much जिसने भी ये कमेंट किया है। और आप लोगों के ना बहुत प्यारे प्यारे कमेंट आते हैं कि आप लोग मुझसे मोटिवेट हो रहे हैं, मेरा मेन मकसद यही है और बस मैं ऐसे ही मोटिवेट करती रहूँगी आप लोगों को। अभी फ़िलहाल मुझे थोड़ा सा दवाई का सहारा फिर से लेना पड़ रहा है क्योंकि बैक पेन सही में बहुत ज़्यादा हो गया है और अभी दवाई से काम चला लेते हैं, बट मैं कोशिश करूँगी नेचुरली अपने आप को ठीक कर पाऊँ। आप सब भी पढ़ाई के साथ साथ बाकी सब कामों के साथ साथ अपनी हेल्थ का ध्यान रखिएगा। Good night.